नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल इंगिदेंस इंसाइड में अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबालें ताकि कोई भी मेडिकल प्रोड़क्त की जानकारी हो आप तक सबसे पहले पहुत सके मेरा सब्सक्राइब करते हैं कंपनी से मार्केट कर रही है और 70 रुपीस की MRP है तो खाज-खुजली इचिंग इरिडेशन फंगल इंफिक्शन में काफी सक्सेस्फुल क्रीम मानी जाती है डर्मी के मोसी क्रीम कैसे काम करती है वह मैं आपको बता देता हूं तीन दवाईयां ड करते हैं जैसे आप इस क्रीम को जगा पर लगाते हैं जहां पर भी आपको खाज-खुजली इचिंग इंडेशन फंगर इंफेक्शन की प्रोब्रम होती है जैसे आप इस दवाई गुम कर देता है खाज-खुजली निकाल देता है और स्किन को थोड़ा रिपेर करने का काम करता है अच्छा इंग्रीटेंट डाला गया है दूसरी दवाई जो डाली गई वह नियोमाइसन एंटी सेप्टिक काम करती है नियोमाइसन जैसे आप इस दवाई को उस जगह पर एफेक्टेड एरिया जहां पर भी आपको खाज खुझली है उस जगह पर लगाएंगे तो न मार डालने का काम करती है माइको नाजो नाइटेड तो और जो इंग्रीटेंट डाले गए हैं बहुत ही अच्छे इंग्रीटेंट डाले गए हैं अगर आपको खाज खुझली इचिंग इरिडेशन फंगल इंफेक्शन की प्रॉब्लम है तो डर्मी के मोसी खरीदिया यह तो आपको इसके साथ और भी इलाज करने पड़ेंगे क्योंकि डर्मी के मोसी क्रीम अकेली कारगर नहीं रहती है तो अगर आप सिर्फ डर्मी के मोसी क्रीम लगा रहे हैं फंगल इंफेक्शन के एरिया में उस वक्त आपको असर दिखाएगा लेकिन थोड़ दाइम बात वापिस आ जाएगा तो आप डर्मी के मोसी के साथ और भी इलाज कीजिए प्रॉपर डॉक्टर सुपरवाइस कीजिए प्रॉपर डॉक्टर कंसल्ट कीजिए दाकि आपका खाश खुझली इचिंग इरिटेशन फंगल इंफेक्शन दूर हो जाए आज के लिए इतना है द